तो देख सकते हैं पूरी तरह बरफ से कवर्श जैसा बन गया है और अंदर हमारा फोन स्टार्ट भी है यह टाच काम नहीं करेगा क्योंकि उपर बरफ है इसलिए तो अभी हम बरफ निकालने का स्टार्ट करेंगे दोस्ते तो रमस्बकोत्राव देख रहें रमस्बकोत्राव लोग से यूट्यूब चैनल दोस्तों सेमसंग ने अपना नियू स्मार्ट पॉन लाउंच कर दिया है सेमसंग इलेक्सी एफिप्टी 3 5G तो यह फोन वोटर पूफ है तो ऐसा लगा कि इसका एक फ्रिजर टेस्ट वीडि इस्टन सल्टिफिकेट मिला हुआ है तो अभी हम फॉन का बोक्स ओपेन करते हैं और दोस्तों एक भाई की एभी कमेट आई थी कि आप जो फ्रिजर में डालते हैं वो क्लोन फॉन है तो भाई क्लोन फॉन तो जरा भी पानी में नहीं टीकता है वो कमेट सायद आई फॉन 13 मेरा प्रो मेक्स में आई थी क्लोन फॉन होना तो वो पानी के अंदर डालने के बाद ही वो वोटर डेमेज हो जाता है और इजनल फॉन हो वही वोटर डेमेज नहीं होता है तो कई लोग को ऐसा होता है कि यह इतना मेहगा फॉन पानी में नहीं डालते और क्लोन फॉन डाल तो क्लोन कमपनी तो कैसे बना सकती है तो दोस्तो यह रहा हमारा फॉन तो फॉन को हम वाटर के बॉक्स में डालते हैं तो यह हमने फॉन को रख दिया है दोस्तो और यह रहा पानी तो तीरे तीरे हम पानी बॉक्स में डाल रहे हैं दोस्तो तो फोन में गेम स्टार्ट हो गई है तो ये हमारा बॉक्स पूरा पानी से भर गया है दोस्तों ये डिस्प्ले में पानी लग जाने के बाद टच में प्रोब्लेम रहता है क्योंकि यहां पर सब भी जगा पानी रहता है इसलिए दूसरा कुस दिक्कत नहीं रहती है तो इस बॉक्स को अभी हम फ्रीजर में बरफ के कमपाटमेंट में रखेंगे और जब तक बरफ ना जम जाएंगे तब तक हम निकालेंगे नहीं इस पॉन को तो अभी टाइम देख लेते हैं तो देखिए टाइम दस बज कर ग्यारा मिनिट हुई है तो हम तीन चार घंटे बाद इस पॉन को निकालेंगे तो यह रहा हमारा फ्रीजर यह रहा बरफ का कमपार्ट में दोस्तो साथ में हमने गोप्रो को डाला था तो गोप्रो हम निकाल लेते हैं और देखिए यहां पर हमने रख दिया है हमारा फोन को और दोस्तों फोन को हम उल्टा कर देते हैं ताकि एलवे जोन डिस्प्ले हम बरब जम जाने के बाद अच्छी तरह दिखे तो यह हमने रख दिया है और टाइम भी देख लिजी आप 10 बज कर 12 मिनिट के असपास हुआ है तो अभी हम कमपार्टमेंट को बन कर देते हैं और य कई लोग सेकंड हैं फोन लेते हैं सेकंड हैं मतलब तीन चार साल पूराना फोन ले और वो आईपी सिक्ट एट या सेवन है तो उसको आप वाटर पूफ ना समझे क्योंकि कही पर भी बीना सर्विस टेशन के वो ओपेन करवाया होता तो फोन वाटर पूफ नहीं रहता है तो खाश्टियान रखे तो दोस्तो अभी चार बज़ कर 20 मिनिट हुई है तो हमारे मोबाइल को फ्रीजर में रखे हुए 5-6 घंटे हो गये है तो हमें 4 घंटे का था पर हमें ताइम दूसरा काम आ गया इसलिए मोबाइल 5-6 घंटे हमारे फ्रीजर में पड़ा रहा तो हम दोर ओपेन करते हैं तो दोस्तो यह रहा हमारा फोन अभी देखते हैं हमारा फोन सही है क्या है क्या नहीं तो हम इस तरह से देख लेते हैं दोस्तो तो हमारा फोन स्टार्ट ही है दोस्तो तो दोस्तो यह रहा हमारा फोन पूरी तरह बरफ से जम गया है तो हम अभी फोन को न फोन स्टार्ट भी है यह टास्ट काम नहीं करेगा क्योंकि उपर बरफ है इसलिए तो अभी हम बरफ निकालने का स्टार्ट करेंगे दोस्ते दोस्ते जेखिए दिरे दिरे बरफ से हमारा फोन निकलेगा बहार अभी तो दोस्तो हमारा फोन पूरी तरा बरफ से निकल गया है देखिए तो पूरी तरा वर्किंग कर रहा है कुछ भी प्रोब्लिम नहीं आया है तो दोस्तो देखिए के मेरे का ग्लास भी क्लीन है तो फोन में कुछ भी प्रोब्लिम नहीं आया है और हम अभी हमारे फोन का ओडियो देखते हैं दोस्तो तो दोस्तो ये रहा हमारे फोन का स्पीक तो अभी अंदर थोड़ा थोड़ा पानी होगा यह पानी सूख जाने के बाद फोन पर्फेकली काम करने लगेगा तो और हमारे फोन का केमेरा भी देख लेते हैं दोस्तों तो देखिए यह सेल्फी केमेरा और यह मेन केमेरा तो केमेरा भी पर्फेकली काम कर रहा है दोस्तो तो यह था Samsung Galaxy A53 5G का फ्रीजर टेस्ट और दोस्तो ऐसी ट्राइ अपने मोबाइल पर अपने घर पर ना करें तो अच्छा है और अभी इस वीडियो को यहां पर एंड करते हैं यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर करना ना भूले हमारी में चैनल रमेश बोक अच्छा लोग्स यूटूब चैनल को पर सस्क्राइब करना ना भूलें